Sahjan ke phool ki sabji कुछ इस तरह से बनाएँगे तो कड़वी कभी नहीं लगेगी। इसे हम सहजन के फूल और आलू के साथ मिलाकर बनाएँगे। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स, आप लोग एक बार ज़रूर से बनाकर देखिएगा। तो चलिए बनाते हैं। सहजन के फूल की हज़ारों फ़ायदे होते हैं, ये हर जगह पाया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये है सहजन के फूल, इन्हें हम अभी डंठल से अलग कर लेंगे और आपको दिखाएँगे। इन्हें हम एक एक कर तोड़ लेंगे और इनकी कलियों को भी देंगे। इनकी कलियों में गाइस बहुत ही कसेलापन होता है, ज़्यादा कसेलापन इन्हीं कलियों में ही होता है। इन्हें एक एक कर अलग करने में समय तो लगता है, लेकिन इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है गाइस। आप लोग बना के एक बार ज़रूर से देखिएगा। सब फूलों को डंठल से अलग करने के बाद आपको दिखाते हैं। तो देखिए गाइस, इन सबको मैंने डंठल से अलग कर लिया। अभी हम इन्हें दो से तीन बार वॉश कर लेंगे। एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिए थे। अभी हम इन फूलों को अच्छी तरह से निचोड़ के इन पानी में दे देंगे। पानी ज़्यादा नहीं दिए हैं, बस थोड़ा सा दिए हैं। इन्हीं के साथ ही एक बड़े साइज़ का आलू इनमें छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के मिला लेंगे। उसके बाद इसमें नमक मिला लेंगे और 10 मिनट तक ऐसे ही उबलने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें जो पानी निकलेगा उसमें कसेलापन ज़्यादा होता है, तो उन पानी को हम अच्छी तरह से निचोड़ के दो से तीन बार फिर से धोएँगे। उसके बाद गाइस अभी देखिए, अभी इसे ढककर हम पकाएँगे। अभी ये ज़्यादा उबल रहा है, तो चलिए चेक करते हैं कि ये पका है कि नहीं। ये तो पक चुका है फ्रेंड्स। अभी इन्हें हम निकाल लेंगे और अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लेंगे। अभी हम एक कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं और इसमें सूखा मिर्च जो होता है ना वो देंगे और पंच फुटन जो आता है उसे देंगे। अभी प्याज नहीं देंगे, प्याज और लहसुन अदरक सबको मिला के एक पेस्ट बनाए हैं, उस पेस्ट को देंगे। थोड़ा सा चटक जाए उसके बाद हम पेस्ट डाल देंगे। तो देखिए इसमें हम सब मिक्स करके पेस्ट बनाए हैं और इसी पेस्ट को ही देंगे। थोड़ा देर ऐसे ही इन्हें भूनने के लिए छोड़ देंगे। अच्छी तरह से भून जाए तो इसमें फिर और सूखी जो मसाले होते हैं ना, उनको डाल देंगे। ये मसाले अच्छी तरह से भुन जाए, जब इसमें तेल छोड़े मसाले, तभी हम सूखी मसाले डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें सूख चुका है ये, अभी तेल छोड़ रहा है। अभी डालेंगे हम मसाले, सूखी मसाले। तो देखिए हम सूखी मसाले डाल रहे हैं। ये हम पतंजलि का लिए थे, सब्जी मिक्स मसाला है, डाल देंगे। उसके बाद हल्दी का पाउडर डालेंगे। फिर इसमें कश्मीरी मिर्च जो आता है ना, लाल होने के लिए, कलर आने के लिए, तो उसे भी मिक्स कर देंगे। इस कलर को देने पर सब्जी का कलर ही चेंज हो जाता है और कलर का रंग बहुत ही अच्छा खिल के आता है। अभी इसमें हम ज़रा सा पानी मिला देंगे, क्योंकि नीचे लग जा रहा था इसीलिए। सॉरी फ्रेंड, हम नमक देने भूल ही गए थे, अभी हम नमक मिला देते हैं। तो देखिए इसमें हम नमक मिला दिए हैं। अभी चार पाँच सेकंड के लिए ऐसे ही भूनेंगे। उसके बाद इसमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर मिला देंगे। फिर इनको अच्छी तरह से सॉफ्ट होने तक ऐसे ही मिलाएंगे चार से पाँच सेकंड तक। मसाले का कलर तो बहुत ही अच्छा आया है, देख सकते हैं। इससे हमारी सब्जी का टेस्ट भी बढ़ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा टमाटर पूरा सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम फूलों को इनमें डाल देंगे और अच्छी तरह से इन्हें मिलाएंगे दो से तीन मिनट तक और इसका कलर गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें ऐसे ही मिलाते रहेंगे। सुनहरी कलर होने पर ये बहुत ही डिलीशियस दिखता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है और हेल्दी तो है ही। अगर आप लोग को ये मिल जाए तो आप लोग ज़रूर ही बनाकर खाइएगा और इसी प्रोसेस में बनाइएगा तो बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, कड़वा भी नहीं लगता है। अभी इसमें थोड़ा सा और दो तीन चम्मच पानी ऐड कर देंगे। उसके बाद ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई। तो फ्रेंड्स, आप लोग को अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। धन्यवाद।